नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं एक बात करूंगा डिफेंस सेक्टर के बारे में। देखिए, डिफेंस सेक्टर में बहुत सारे कंपनीज, अ, मार्केट में उतर चुके हैं और जितने सारे डिफेंस कंपनी है वो लगातार हाई करते चले जा रहे हैं, क्योंकि गवर्नमेंट एक अनाउंसमेंट किया था कि, अ, अपकमिंग टाइम्स में डिफेंस सेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलने वाला है, क्योंकि इंडिया में ही अभी डिफेंस में जितने सारे इक्विपमेंट लगते हैं वो सारे इक्विपमेंट्स अभी इंडिया में ही बनाए जाए। इसलिए डिफेंस सेक्टर में जितने सारे कंपनीज हैं वो सारे कंपनीज के ऊपर, अ, पह-, पहले से ही बहुत बड़ा जर्नी हो चुके हैं। और हम आज मैं एक ऐसी कंपनी के बारे में बात करूंगा जो आज एक देखा जाए तो स्मॉल कैप टाइप कंपनी है, बहुत छोटा कंपनी है, 1000 करोड़ से भी नीचे इसका मार्केट कैप है। हाँ, थोड़ा सा रिक्सी तो कंपनी है जरूर, क्योंकि इस कंपनी, अ, रिक्सी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि 1000 करोड़ के नीचे कंपनी है, मतलब एक रिक्सी जोन तो होगा ही। तो फिर भी इस कंपनी के ऊपर एक बड़े इंस्टीट्यूशन ने अच्छा खासा क्वांटिटी इस, अ, सालों में एडिंग किया है, उसी के बारे में चर्चा करूंगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए, डी-, डिटेल्स में इस वीडियो के बारे में बात करूंगा, क्योंकि इस कंपनी के बारे में मैं, अ, अ, जितना एनालिसिस मैं कर पाया हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो सबसे पहले कौन सा व्यक्ति ने इस कंपनी के ऊपर खरीदारी की है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो उससे पहले डिफेंस सेक्टर का ग्रोथ कितना है वो सबसे पहले देख लेते हैं। देखिए, डिफेंस सेक्टर का जो ग्रोथ है अपकमिंग टाइम में ये बताया जा रहा है कि Indian defence sector is expected to grow and create opportunities in various segments, मतलब अलग-अलग सेगमेंट में अपॉर्चुनिटीज देखने को मिलेगा। मार्केट साइज जो है इंडियन डिफेंस साइज, डिफेंस सेक्टर का जो मार्केट साइज है एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि रीच 17.4 बिलियन, और वो भी 2024, 2024 खत्म होने से पहले 17.4 बिलियन का मार्केट, अ, आशा कर रहे हैं कि इतना मार्केट कैप हो जाएगा, इतना मार्केट, अ, ग्रोथ हो जाएगा। उसके बाद देखिए दो हज़ार, अ, मतलब, उम, 2029 में एक्सपेक्ट किया जा रहा है 23.5 बिलियन हो जाएगा। सीएजीआर के परसेंटेज के हिसाब से जो ग्रोथ हो रहा है 5.79, कोई खराब ग्रोथ नहीं है, बहुत शानदार है। और ये भी आशा किया जा रहा है कि 138 बिलियन यूएस डॉलर बन जाएगा 2032 में। तो एक बिग, अ, ग्रोथ इस सेक्टर में देखने को मिलेगा। इस सेक्टर में कोई भी कंपनी को पकड़ लीजिए, चाहे वो ब-, मतलब बीडीएल हो, चाहे वो, अ, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड हो, लिमिटेड हो, मझगन डाक हो, ससी, मझगन डाक शिप बिल्डर्स हो, तो जितने सारे कंपनीज है, परस डिफेंस हो, सारे कंपनीज एक लंबा जर्नी हो चुके हैं। तो आज मैं जिस कंपनी के बारे में बात करूंगा वो हाल ही में लिस्टिंग हुआ और एक शानदार तरीके से परफॉर्मेंस करके आगे बढ़ रहा है। तो उस कंपनी के ऊपर जिस व्यक्ति ने निवेश की करके रखा है उनका नाम अगर देखेंगे, उनका नाम है आशीष कचोलिया जी। तो आशीष कचोलिया जी का आप सभी जानते हैं, इन व्यक्ति को हर कोई जानता है कि उन्होंने किस तरीके से मल्टीबैगर रिटर्न कमाया, इस तरीके से small, small cap type company को ढूंढ कर काम करने में। तो उनका जो पोर्टफोलियो है उसके बारे में अगर चर्चा करूँ, आप खुद ही देख सकते हैं। 2015 में उनका टोटल पोर्टफोलियो था three thousand, sorry, three hundred ninety three crore के आसपास, और 2015 से लेकर अभी देखिए 10 साल भी नहीं हुआ, आ, टोटल उनका जो मार्केट कैप मतलब सॉरी पोर्टफोलियो बन चुके हैं 3000 करोड़। तो सोचिए यही होते हैं इन्वेस्टमेंट का पावर। सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट उन्होंने किस कंपनी के ऊपर निवेश करके रखे हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो मतलब इस बार किसके ऊपर सबसे ज़्यादा निवेश किया, तो उनके ही पोर्टफोलियो में एक कंपनी के बारे में चर्चा करूँगा जो डिफेंस सेक्टर के ऊपर काम करते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, और हाँ एक रिक्वेस्ट जरूर करूँगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ दोस्तों के साथ शेयर करना और एक लाइक जरूर कर देना। और हाँ, ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में होगा, मेरे तरफ से कोई भी बाई एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। हाँ, मेरे पास खुद के पास इस कंपनी की हिस्सेदारी है और मैं इस कंपनी के ऊपर एज ए लॉन्ग टर्म के लिए सोचूंगा। आपके क्या ओपिनियन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। बहुत हाई रिस्क की कंपनी है, तो आपके जो SEBI registered Advisor है उसके साथ बातचीत करके ही इस कंपनी के ऊपर कुछ डिसीजन लेना। तो कंपनी का नाम कौन सा है उसको दिखाने से पहले कंपनी के जो प्रोडक्ट है उसके बारे में चर्चा करूंगा। आप देख सकते हैं कुछ, अ, शिप बिल्डिंग जो स्टील, अ, सेक्शन है उस वो भी कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ वेल्ड जो, अ, मतलब कॉस्मो मतलब कसम्बल है वो भी कंपनी बनाता है। साथ ही साथ और भी अलग-अलग कैटेगरीज के जो प्रोडक्ट है वो भी बनाते हैं। तो बेसिकली कंपनी तीन सेक्टर के ऊपर काम करते हैं, एक डिफेंस के ऊपर है, साथ ही साथ होमलैंड के ऊपर है, उसके होमलैंड सिक्योरिटीज के ऊपर है, उसके साथ डीआरई इक्विपमेंट्स के ऊपर है। तो तीनों अलग-अलग सेक्टर सेगमेंट के ऊपर काम करते हैं और तीनों सेगमेंट में जो इक्विपमेंट, अ, डिफेंस सेक्टर के ऊपर, होम मतलब होमलैंड के ऊपर, साथ ही साथ डीआरई फार्म के ऊपर यूज किया जाता है, वही सेगमेंट कंपनी बनाते हैं। यहाँ पे सारे प्रोडक्ट्स आप देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए मिल्क का जो टैंक है, आइस टैंक है, आइस चेम्बर है, उसके साथ साथ मिल्क कैन है, तो साथ ही साथ मिल्क, अ, कैन लीड है। उस तरीके से प्रोडक्ट को कंपनी बनाते रहते हैं। तो डिफेंस सेक्टर के साथ भी प्रोडक्ट बना रहा है, साथ ही साथ घर में मिल्क प्रोडक्ट सॉरी मतलब कंपनी में मिल्क प्रोडक्ट बनाने का जो काम है वो भी कंपनी करते हैं। इस कंपनी का कस्टमर बेस देखेंगे तो आपको बहुत स्ट्रांग लगेगा। वो सारे पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा, तो लास्ट तक इस वीडियो को देखना। सबसे पहले बात करूँ कंपनी का ओवरव्यू के बारे में। कंपनी के 1997 में स्टार्ट हुआ, एक पुराना कंपनी है और कंपनी स्टार्ट किया डीआरई इक्विपमेंट, अ, बनाने में। मतलब सबसे पहले डीआरई इक्विपमेंट बनाने का काम स्टार्ट किया है 1997 में। 2006 में कंपनी फर्स्ट, अ, डिफेंस सेक्टर के ऊपर एंट्री हो चुके हैं और डिफेंस सेक्टर में कुछ इक्विपमेंट्स एंड हाउस जो डेवलपमेंट, अ, प्रोडक्ट है उसको बनाने का काम स्टार्ट किया है। 2022 में कंपनी एनएसई में लिस्टिंग हुआ। तो कंपनी का बेसिकली जो डीआरई फार्म है वहाँ पे 80% कंपनी प्रोडक्ट बनाता है और डिफेंस के ऊपर 82% प्रोडक्ट बनाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा डिफेंस सेक्टर के ऊपर कंपनी डिपेंडेंट है। इस कंपनी का जो डिफेंस इक्विपमेंट बनाने का जो, अ, मतलब मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज है वो कहाँ पे है? ऑब्वियसली गुजरात में है और इसका डीआरई भी गुजरात में ही बनता है। मतलब डीआरई का इक्विपमेंट भी गुजरात में बनता है और साथ ही साथ, अ, डिफेंस का इक्विपमेंट वो भी गुजरात में बनता है। तो कंपनी के जो प्रोडक्ट है तो कुछ प्रोडक्ट का लिस्ट यहाँ पे दिया गया है। देखिए कंपनी का 25 ईयर्स का एक्सपीरियंस है इस फील्ड का और 250 से भी ज़्यादा इसका एम्प्लॉयज़ है। और कंपनी देखिए स्पेशली देखे तो Indian navy and Indian army के ऊपर ही ज़्यादा से ज़्यादा काम करते हैं। तो एक डिफेंस सेक्टर के ऊपर बहुत बे-, मतलब बेहतरीन तरीके से कंपनी काम कर रहा है। तो यहाँ पे कुछ डिफेंस का जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट आप देख सकते हैं, कौन सा कौन सा प्रोडक्ट यहाँ पे बना जा रहा है। स्पेशल स्टील अलर्ट जो बनाया जा रहा है, साथ ही साथ हेवी जो व्हीकल फैक्ट्री स्टील प्रोडक्ट है वो भी कंपनी बनाते हैं। तो साथ ही साथ कंपनी वायर्स से लेकर कंपनी वेल्डिंग जो इलेक्ट मतलब इलेक्ट्रोड्स है वो भी कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ इम्प्रूव स्पेस जो हीटिंग डिवाइस है वो भी कंपनी बनाते हैं। तो इस तरीके से कुछ कंपनी प्रोडक्ट को यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो कंपनी का जो प्रोडक्ट है उस प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी खुद आर एन डी भी करते हैं, मतलब खुद रिसर्च एंड डेवलपमेंट भी करते हैं, उसके साथ साथ प्रोडक्ट एक्सपोर्ट भी करते हैं। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट मतलब इंपोर्ट सॉरी कंपनी खुद के कंट्रीज के जो जितने सारे डिफेंस सेक्टर है उसको भी प्रोडक्ट हेल्प करते हैं, उसके साथ साथ प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट भी करते हैं। तो बेसिकली कंपनी के जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट किस किस डिफेंस सेक्टर को वो प्रोवाइड करते हैं वो आप देख लीजिए। इसका क्लाइंट बेस देखेंगे तो आपको बहुत शानदार लगेगा। जैसे इंडियन आर्मी इसका क्लाइंट है, साथ ही साथ इंडियन नेवी, उसके साथ साथ BSF, defence research development organisation जिसको डीआरडीओ कहा जाता है, साथ ही साथ AVNGA सॉरी AVN limited, तो उसके साथ साथ Mazagon dock, Cochin ship builders, L N T और साथ ही साथ आप देख सकते हैं जीआरएसई और उसके साथ साथ गोवा शिप बिल्डर्स, तो सॉरी गोवा शिपयार्ड्स। तो जितने सारे डिफेंस कंपनी है सारे कंपनीज के ऊपर जितने सारे डिफेंस सेक्टर है सारे सेक्टर को कंपनी प्रोवाइड करते हैं खुद के प्रोडक्ट को। और उसके साथ साथ और एक चीज़ आपको मैं दिखाऊंगा, इसका डेयरी का बिजनेस। तो डेयरी का बिजनेस में देखिए 1997 में कंपनी डेयरी का बिजनेस स्टार्ट किया था और वो भी आप देखेंगे डेयरी से ही कंपनी का बिजनेस स्टार्ट हुआ था। जैसे कंपनी का प्रोडक्ट जो बना बनाते हैं उसमें से कंपनी का कुछ जैसे बल्क मिल्क कूलर्स जो है, साथ ही साथ मिल्क जो मशीन्स है, साथ ही साथ मिल्क कूलिंग टैंक है, तो इस तरीके से प्रोडक्ट को कंपनी बनाते हैं। तो इसका जो कस्टमर बेस है बहुत स्ट्रांग है। उससे पहले इस कंपनी का प्रोडक्ट देख लीजिए, कुछ इस तरीके से मिल्क ड्राम जो है, कैन जो है वो भी बनाते हैं। साथ ही साथ रोबोटिक मिल्क कलेक्शन यूनिट, तो robotic milk collection unit company बना चुके हैं। साथ ही साथ बाल्क मिल्क जो कूलिंग टैंक है, मतलब मिल्क आने के बाद उसको कूलिंग किया जाता है, तो उसका टैंक का भी कैपेसिटी कंपनी बना चुके हैं 300 लीटर से 10,000 लीटर तक। तो ये भी कंपनी का एक प्रोडक्ट है। तो कंपनी डिफेंस के साथ साथ डोमेस्टिकली भी कंपनी काम कर रहा है। और अभी इस कंपनी मिल्क का क्लाइंट बेसिस देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग मिल्क का जो क्लाइंट है उस क्लाइंट आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो अलग अलग बहुत सारे मिल्क का क्लाइंट क्लाइंट है, साथ ही साथ डिफेंस का भी बहुत सारे क्लाइंट्स है जो आपको दिखेगा। जैसे अमूल जैसे बड़े प्लेयर भी इसके साथ है, साथ ही साथ प्योर प्योर भी उस इसके साथ है, साथ ही साथ जो अलग अलग कैटेगरीज के जो कंपनी है तो वो भी इस कंपनी के साथ जुड़कर काम कर रहे हैं। तो अभी इस कंपनी के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंस पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूंगा, वो है गवर्नमेंट का थिंकिंग क्या है इस कंपनी को लेकर, इस सेक्टर को लेकर। अब देखिए गवर्नमेंट पॉलिसीज जो है, जो पॉलिसीज में इस कंपनी को फायदा मिलने वाला है। जैसे गवर्नमेंट्स बता रहा है कि, uh, in the last, uh, few years the government of India has taken various policies, और वो भी किसके ऊपर है, वेरियस पॉलिसीज पूरे के पूरे defence sector development and manufacturing defence sector के ऊपर। तो ऑब्वियसली एक ग्रोथ देगा। और ये भी बता रहे 2021 में India has the world third largest defence, मतलब जो एक्सपेंडिचर है, मतलब सबसे ज़्यादा डिफेंस के ऊपर खर्चा कर रहा है, और वो भी 2021 के बाद। और ये भी बताया जा रहा है कि देखिए गवर्नमेंट जो government owned, uh, the defence industries for, uh, आप देख सकते हैं प्राइवेट सेक्टर, जो मतलब प्राइवेट सेक्टर के जो प्रोडक्ट है वो भी कंपनी गवर्नमेंट अभी, अ, वो भी बनाने का काम कर रहा है, वो भी अनाउंसमेंट कर रहा है। तो गवर्नमेंट का बहुत सारे पॉलिसीज है, जैसे आप देख सकते हैं, अ, जो सीजन पोर्टल है उसके ऊपर लॉन्च किया है कुछ 19,500 प्लस डिफेंस आइटम्स के ऊपर। तो ये भी गवर्नमेंट का एक अचीवमेंट है, गवर्नमेंट नया पॉलिसीज लेके आ रहा है। साथ ही साथ गवर्नमेंट अलग-अलग स्कीम और अलग-अलग प्रोडक्ट इस डिफेंस सेक्टर के ऊपर यहाँ पे लॉन्च कर रहा है। तो ऑब्वियसली डिफेंस सेक्टर का जितना ग्रोथ होगा, जितने सारे डिफेंस कंपनी है उसका भी ग्रोथ होगा। तो इस कंपनी का कितना financial ग्रोथ है वो अभी देखना बाकी है। चलो वो दिखा देता हूँ, उससे पहले कंपनी का नाम देख लेते हैं। कंपनी का नाम है Krishna defence and allied industries limited. तो कंपनी का प्राइस अभी देखिए 455 है, जब आप वीडियो देखेंगे शायद वो चेंज हो सकते हैं। सबसे पहले मैं कंपनी का कैपेक्स आपके साथ शेयर करूंगा। तो कंपनी का कितना कैपेक्स है वो देखना। कैपेक्स देखने से पहले मैं कुछ कंपनी के, अ, इंपॉर्टेंस पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले देखिए कंपनी का मार्केट कैप कितना है, 625 करोड़ के आसपास, मतलब एकदम छोटा सा कंपनी है। और कंपनी का करंट प्राइस कितना है, 455 करोड़ के आसपास। तो कंपनी के पी रेशियो 63 है, कंपनी के आर ओ सी आर आई दोनों ही बेस्ट देखने को मिला। और कंपनी के देखिए वैल्यूएशन के हिसाब से देखा तो कंपनी का पी रेशियो सस्ते में है। तो कंपनी के इनकम भी हो रहा है। देखिए आप कहेंगे सर सिर्फ 10 करोड़ का इनकम, इसमें क्या होगा। देखिए डिफेंस कंपनी है पहली बात, दूसरी बात कंपनी का मार्केट कैप 625 करोड़ है, तो उसमें से 10 करोड़ का प्रॉफिट होगा, यही तो काफ़ी है। तो कंपनी के डेप्थ ऑफ इक्विटी ना के बराबर है और प्रमोटर के पास अच्छा खासा होल्डिंग्स है। और कंपनी के जो मुझे बेस्ट पॉइंट लगा वो है कंपनी का क्विक रेशियो बहुत शानदार है, प्राइस टू बुक वैल्यू भी चलो एवरेज के लेवल के आस-, आसपास है, 3 साल में आर ओ सी बेस्ट है, रिटर्न ऑफ इक्विटी भी एवरेज के आसपास है, इबिटा मार्जिन भी बहुत शानदार है। कंपनी का अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस साल भर के दिखा दूं तो देखिए हर साल कंपनी खुद के प्रॉफिट को ग्रोथ करके चले जा रहा है। इस बार कंपनी हाईएस्ट प्रॉफिट किया, आज तक की सबसे ज़्यादा प्रॉफिट है। कंपनी के एक्सपेंस को भी मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट इस बार हाईएस्ट देखने को मिला। जो पहले 2 करोड़ 1 करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ करते था, आज वो 10 करोड़ के आसपास पहुंच चुके हैं। और बेसिकली कंपनीज के ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी के ऊपर सेल्स का ग्रोथ कितना शानदार है और प्रॉफिट का ग्रोथ भी बहुत शानदार है और रिटर्न ऑफ इक्विटी भी जबरदस्त है, इसीलिए कंपनी एक साल में एक सौ सैंतीस परसेंट के आसपास रिटर्न दिया। अभी देखिए कंपनी के ऊपर सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है कंपनी का बोरिंग्स। तो कर्जा देखिए पहले बहुत ज़्यादा था, 27 करोड़ 26 करोड़ के आसपास हुआ करता था, इस बार सिर्फ 9 करोड़ के आसपास कर्जा है, एकदम जीरो के आसपास कर्जा है। रिजर्व भी लगातार बढ़ते चले गए, 11 करोड़ से 85 करोड़ बना और कंपनी के फिक्स्ड एसेट भी 10 करोड़ से 15 करोड़ बना। और उसके साथ साथ एक चीज़ और भी नोटिस करना, कंपनी को कितना प्रोजेक्ट मिला वो देखना बहुत इंपॉर्टेंस है। कंपनी का प्रोजेक्ट जो मिला वो भी अच्छा खासा प्रोजेक्ट कंपनी कंटिन्यू कर रहा है। और उसके साथ ये भी देखेंगे कि कंपनी के जो इन्वेस्टर है वो क्या कर रहा है। उससे पहले देखिए कंपनी के जो कैश कन्वर्सन, कन्वर्जेंस जो साइकिल्स है वो देखिए पहले 145 थ्री डेज लग रहा था, अभी वो घट के 219 डेज लग रहा है। मतलब यहाँ पे कैश कन्वर्जेंस साइकिल्स जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है, मतलब कंपनी के हाथ में जो पैसा आ रहा है, पेमेंट जो आ रहा है वो थोड़ा सा टाइम लग रहा है। अब इस कंपनी को मैंने पहले ही बोल चुका हूँ, इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर माल खरीदारी नहीं करेंगे, पूरा का पूरा माल प्रोमोटर के पास था और प्रोमोटर ने कुछ क्वांटिटी बेचा, उसका फायदा डायरेक्टली पब्लिक उठाया। देखिए रिक्सी कंपनी है, मैं पहले ही बोल चुका हूँ क्योंकि इस कंपनी जो जिस तरीके से रिटर्न दिया, आप वो रिटर्न को देखेंगे तो धमाका जैसे एक चार्ट पैटर्न बना। जब स्टार्टिंग हुआ था दो हज़ार बाईस में अप्रैल में कंपनी लिस्टिंग हुआ, तब इसका प्राइस था करीबन सौ रुपीज़ के आसपास और आज कहाँ पे चार सौ में। ऑलमोस्ट कंपनी कितना रिटर्न दे चुके हैं, अगर एंटी लेवल से मैं मतलब टॉप लेवल तक देखूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंपनी चार चार गुना रिटर्न आपको दे चुके हैं, फोर टाइम्स रिटर्न आपको दे चुके हैं। तो मुझे लगता है इससे शुरुआत है, अभी लंबा जर्नी होना बाकी है। तो बाकी आपकी क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।